नमस्कार, मेरा नाम है naveen bhati, आप देख रहे हैं C N T V India channel. दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं ब्रह्मपुत्र नदी जो कि तिब्बत से भारत में एंटर होती है, उस पर चीन एक बांध बना रहा है। वो बांध इसलिए बनाया जा रहा है कि आने वाले वक्त में चीन ब्रह्मपुत्र नदी का पानी अपने मन अनुसार रोक या छोड़ सके। क्या है पूरा मामला, चलिए जानते हैं। पूरे एशिया की सातवीं सबसे बड़ी नदी मेकोंग, जो साउथ वेस्ट चाइना से होकर म्यांमार, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम जैसे देशों में बहती है। इस नदी पर चीन ने ग्यारह बांध बनाए हैं। मेकोंग और उसकी सहायक नदियां साउथ ईस्ट एशिया के छह करोड़ से ज्यादा लोगों की लाइफलाइन है। लेकिन साल दो हज़ार इक्कीस में चाइना ने कुछ ऐसा किया जिससे इन देशों को भारी नुकसान झेलना पड़ा। चाइना ने मेकोंग रिवर के वाटर फ्लो को पचास परसेंट से भी कम कर दिया, जिससे इन देशों के करोड़ों लोगों की जिंदगी पर मानो आफत सी आ गई हो। आज की डेट में चीन इस नदी पर बने बांधों के जरिए इन छह करोड़ लोगों की किस्मत का फैसला करता है। चीन ऐसा कर पाया क्योंकि वो एशिया के वाटर टावर कहे जाने वाले तिब्बत को कंट्रोल करता है। तिब्बत की नदियों के पानी को चाइना मिलिट्री टूल की तरह इस्तेमाल करता है। चाइना ज्यादा से ज्यादा डैम इन नदियों के ऊपर बना रहा है, जिससे गर्मियों में पानी रोक सके और नीचे के देशों को सूखे जैसे हालातों का सामना करना पड़े। वहीं बरसात में इस पानी को ज्यादा मात्रा में छोड़कर देशों में बाढ़ जैसे हालात पैदा कर सके। इसमें चीन का निशाना सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया के छोटे देश ही नहीं, बल्कि इंडिया और बांग्लादेश भी है। अब आप देखिए, यह है ब्रह्मपुत्र नदी, जिसे चाइना में यारलुंग सांगपो कहा जाता है। हिमालय में तिब्बत से शुरू होकर यह नदी भारत में अरुणाचल प्रदेश से एंटर होकर आसाम और फिर बांग्लादेश से होते हुए बे ऑफ बंगाल में चली जाती है। इसकी लंबाई तीन हज़ार किलोमीटर से भी ज्यादा है। एक ओर ये नदी खूब सारा पानी और उपजाऊ मिट्टी लेकर आती है, तो दूसरी ओर इस नदी से आसाम और साथ ही साथ बांग्लादेश में भारी बाढ़ जैसे हालात भी बन जाते हैं। लेकिन इस कंडीशन को और गंभीर करने के लिए चीन ब्रह्मपुत्र नदी पर एक विशाल डैम बना रहा है, जिससे आने वाले वक्त में मेकोंग रिवर की तरह ही ब्रह्मपुत्र का पानी भी चीन अपने मुताबिक कंट्रोल कर सके। चीन के इस कदम से इंडिया पर काफी प्रेशर बना हुआ है, क्योंकि चीन अब अपनी मर्जी से नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स में सूखा या बाढ़ जैसे हालात पैदा कर सकता है। इस मेगा डैम प्रोजेक्ट के बारे में चीन का कहना है कि मेगा डैम के जरिए दो हज़ार साठ तक ये लोग ग्रीन एनर्जी में अपनी लीड बना लेंगे। दरअसल ब्रह्मपुत्र नदी एक जगह से एक सौ अस्सी डिग्री के एंगल से करीब दो हज़ार फीट की ऊंचाई से गिरती है। इतनी ऊंचाई से गिरते पानी से आम डैम की तुलना में तीन गुना ज्यादा बिजली की पैदावार होगी। ये सुपर डैम साठ गीगावाट तक की पावर जनरेट करेगा, जो कि सेंट्रल चाइना के the three gorges dam, जो अभी दुनिया का सबसे बड़ा डैम है, उससे भी तीन गुना ज्यादा पावर जनरेट करेगा। इस प्रोजेक्ट में पूरे अट्ठाईस डैम बनने हैं, जिनमें से दस तो फाइनल भी हो चुके हैं। चीन ने एक और जहां बिजली निर्माण के नाम पर यह प्रोजेक्ट शुरू किया है, वहीं भारत के मुताबिक चीन इसके जरिए देश के खिलाफ षड्यंत्र रच रहा है। जिस एरिया में ये नदी और डैम बनाने को लेकर प्रपोजल है, उसे लेकर लंबे समय से भारत और चीन में विवाद चल रहा है।
लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी एल ए सी को लेकर हो रहे विवाद में ही साल दो हज़ार बीस के जून में बीस भारतीय सैनिक मारे गए थे। अभी तक सीमा को लेकर यह विवाद खत्म भी नहीं हुआ था कि इसी जगह चीन ने मेगा डैम बनाना शुरू कर दिया है। आने वाले वक्त में अगर चीन ने इस मेगा डैम को बना लिया तो बाद में किसी भी विवाद पर वो भारत में इसका पानी छोड़कर तबाही मचा सकता है। चीन और भारत के बीच रिश्तों में टेंशन को देखते हुए ऐसा होने की संभावना से इनकार भी नहीं किया जा सकता। भारत की सीमा के पास पानी की इतनी विशाल मात्रा को चीन भारत के खिलाफ कभी भी एक वाटर बॉम्ब की तरह इस्तेमाल करके आसाम और अरुणाचल प्रदेश में भयंकर तबाही मचा सकता है। ऐसा हमला भारत की जनता, इंफ्रास्ट्रक्चर और विशेष रूप से हमारे डिफेंस सिस्टम के लिए काफी खतरनाक सिद्ध हो सकता है। इसके अलावा चीन के इस मेगा डैम के प्लान से बायोडाइवर्सिटी को भी काफी नुकसान होगा। अगर ये मेगा डैम बना तो इससे तिब्बत के निचले इलाकों में तबाही आ सकती है। इसके अलावा डैम के कंस्ट्रक्शन में लगने वाले इक्विपमेंट्स की वजह से उस एरिया में भूकंप के झटके भी आ सकते हैं। ऐसा इसलिए कि ये एरिया भूकंप को लेकर हाईली सेंसिटिव है। साथ ही भूस्खलन भी यहाँ सबसे ज्यादा होते हैं। अब ये सब करना चीन के लिए इसलिए मुमकिन है क्योंकि ज्योग्राफिकल सिचुएशन चीन के पक्ष में है। कई नदियों का बनना चीन से ही शुरू होता है जो बहकर पूरे अठारह देशों में जाती है। चीन के अलावा दुनिया में ऐसा दूसरा कोई देश नहीं है जहां की नदियां इतने देशों में जाती हो। चीन ने इसी बात का फायदा उठाया और नदियों के पानी को कंट्रोल करना शुरू कर दिया। इसी के सहारे चीन अब ये भी तय कर सकता है कि उसके यहाँ से निकलने वाली नदियों का पानी दूसरे देशों में कितनी मात्रा में बहेगा। इसलिए यहाँ ये कहना गलत भी नहीं होगा कि आने वाले कुछ सालों में भारत की कुछ स्टेट्स को पानी की झंझट से जूझना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों, सवाल ये आता है कि भारत इस प्रॉब्लम से खुद को कैसे सुरक्षित रख सकता है। देखिए दोस्तों, चीन की इस हरकत से खुद को सुरक्षित रखने के लिए हमें सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश में एक डैम बना लेना चाहिए जो कल को ब्रह्मपुत्र नदी के पानी के फ्लो को बहुत हद तक कम कर सके। दूसरा ये होगा कि हमें नॉर्थ ईस्ट कंट्रीज जो आज मेकोंग रिवर के पानी की कमी की वजह से जूझ रही हैं, उनके साथ बैठकर इसका कुछ हल निकालना चाहिए। साथ ही हमें चाइना के खिलाफ कुछ वर्ल्ड लेवल पर भी एक्शन लेने चाहिए। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।